Hello everyone, ये Nifty fifty का चार्ट है। सुबह के टाइम मैं स्क्रीनशॉट डाला था अपने टेलीग्राम में, यहाँ पे देखिए अपने टेलीग्राम में एक स्क्रीनशॉट डाला था, एक मिनट ऊपर एट्थ फरवरी आज का डेट ही है। स्क्रीनशॉट में मैंने क्या बोला था, यहाँ पे देखिए सेम स्क्रीनशॉट है, कुछ फर्क नहीं है। देखो क्या बोला था यहाँ पे, यहाँ पे मैं क्या बोला था, ये वाला बता के क्या बोला था मैं दोस्तों, मार्केट में Nifty फिफ्टी फुल रिकवरी अभी तक नहीं लिया है। ये फुल रिकवरी जो बाइंग की हुई है, सेलिंग पे फुल रिकवरी नहीं है। यहां से जो एक मिनट में ड्रॉ कर, ये होता है बाइंग का फुल रिकवरी जो फाइनल ब्रेकडाउन लेवल के हिसाब से। यहां से जो सेलिंग हुआ है, हमारा सेलिंग का रिकवरी फुल नहीं हुआ है। यहां से फिर जानबूझ के बाइंग लेके जाके फिर ये जो सेलिंग लेके जा रहे हैं, सेलिंग जाते जाते अपने प्रीवियस ब्रेकआउट पे जो सपोर्ट लिया है, कल के दिन ऊपर कैंडल ओपन करे तो समझ जाइए मार्केट ट्रेंड चेंज कर गया, भागेगा बाइंग। अगर कल के मार्केट में करेक्शन जारी रह के नीचे कैंडल ओपन कर रहा है तो दोस्तों मैं लिख के दे रहा हूँ, बैंक सॉरी बैंक nifty हो Nifty फिफ्टी हो, दोनों में भी ट्रेंड रिवर्सल ही होगा। अब इतना कॉन्फिडेंट क्यों? क्योंकि फोर आवर्स का अगर कैंडल चार्ट देख रहे हैं, प्रेशर सेलिंग इम्प्रॉपर है, वो भी माइनस लेवल पे, यानी इंडिकेशन ओवर बाइंग का बाइंग ट्रेंड। अभी यहां से मैं थोड़े बहुत चीजें क्लियर कर दूं, क्लियर करके ओपन करूं, अपना ब्रेकआउट लेवल देख लिया, सपोर्ट पकड़ गया Nifty फिफ्टी, ठीक है। कल ये सपोर्टिंग लेवल ब्रेक करेगा तो ही Nifty फिफ्टी का ट्रेंड जो रिवर्सल चलेगा वो हमारा चलेगा sixteen thousand eight hundred level. Sixteen thousand eight hundred level break कर गया, nifty का भरोसा मैं भी नहीं दे रहा हूँ, कहां तक भी गिर सकता है। सिक्सटीन एटी का सपोर्ट पकड़ गया, यहां से जो ट्रेंड चेंज हुआ आपको bank Nifty sorry Nifty fifty ऊपर ही दिखेगा। अभी थर्टी मिनट्स में ट्रेंड बाइंग का ही है और ये बाइंग का ही चलेगा। अगर ऊपर कैंडल क्लोज हुआ तो ऊपर, रिवर्सल गया तो रिवर्सल ही हमें ट्रेंड देखने को मिलेगा। अगर हम लोग Nifty फिफ्टी देख रहे हैं, Nifty fifty proper proper breakout level proper breakout level पे सपोर्ट पकड़ा, जिससे ट्रेंड चेंज हुआ। अब ट्रेंड चेंज होते होते पहला ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है, पर इसने सेकंड ब्रेकडाउन लेवल दिया यहाँ पे। कल के दिन लेवल सपोर्ट लेके ठहर गया तो दोस्तों हमें जो सपोर्टिंग लेवल है Nifty फिफ्टी के सेवनटीन थ्री हंड्रेड थर्टी है, सेवनटीन थ्री हंड्रेड थर्टी पे ऊपर ही कैंडल्स ओपन कर रहा है, लाइक ऐसे ऐसे ऊपर ही कैंडल ओपन कर रहा है तो समझिए इसका ही सपोर्ट लेके बाउंस बैक करेगा। अगर नहीं ले रहा है तो दोस्तों ट्रेंड रिवर्सल होगा हमारे ब्रेकआउट लेवल सेवनटीन जीरो एटी तक, सेवनटीन एटी तक। ये लेवल्स हमें Nifty फिफ्टी में कल फिर से प्रॉपरली देखने को मिलेंगे।
ये मेरा टेलीग्राम चैनल है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज सुबह के टेलीग्राम चैनल पे मैं कंप्लीटली बता दिया था। क्या बता दिया था दोस्तों, अगर मैं अपना टेलीग्राम चैनल देखूं तो मैंने बता दिया था bank Nifty recovery not started, only correction completed. इसका मतलब क्या है, जो रिकवरी हमारे बैंक nifty में होनी थी वो रिकवरी यहाँ तक होनी थी, इसे हम लोग बोलते हैं रिकवरी। जब बैंक अपना करेक्शन देने के बाद उसका जो करेक्शन होता है रिवर्सल ट्रेंड में, बाइंग का जब करेक्शन लेता है, इसे हम लोग बोलते हैं करेक्शन। ये अभी हमारा बैंक nifty रिकवरी लिया ही नहीं, ये पहली बात है, ठीक है। और मैं बोल दिया था कि सुबह के लाइव मार्केट में कि मार्केट में ट्रेड मत करो, आपको कुछ नहीं मिलेगा। और पिछले तीन चार दिन से मैं क्या करते हुए आ रहा हूँ, मैं ट्रेड दे रहा ही नहीं हूँ। मैं ट्रेड इसीलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि स्टॉक्स भी फ्लक्चुएशन होना बंद हो चुके। क्यों हो चुके? क्योंकि मार्केट गिर रहा है। अगर यहाँ पे स्टॉक्स भी नीचे गिरेंगे, बैंकिंग ज्यादा से ज्यादा गिरेंगे, तो पब्लिक पैनिक होने की चांसेस है, ओवर सेलिंग होने का बैंक nifty के अंदर काफी बड़ा चांसेस है। इसीलिए बैंकिंग स्टॉक्स को भी ज्यादा नहीं गिरा रहा है। आज के दिन स्टॉक हमारे इंडेक्स में जो रिकवरी हुआ है, ये रिकवरी प्रॉपर तरीके का नहीं है, क्योंकि अगर हम लोग प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल देखेंगे, वो ब्रेकआउट लेवल ये है। ट्रेंड लेवल ब्रेक करने के बाद बाउंस बैक करना चाहिए अपने प्रीवियस और फाइनल ब्रेकआउट लेवल, जिधर हमारा प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल का ब्रेकडाउन लेवल बना था, ठीक है, ये वाले लेवल्स। अभी सुबह के टाइम मैं क्या बोला था, वन डे का कैंडल चार्ट देके दोस्तों, वन डे के हिसाब से अगर आप देखेंगे पहला ब्रेकआउट लेवल ये निकल के आ रहा है। अगर ये लेवल ब्रेक करके कैंडल कल के दिन नीचे ओपन कर रहा है तो बैंक nifty के अंदर जो ट्रेंड चेंजिंग लेवल होगा वो आपको thirty six nine thirty six thousand nine hundred तक बैंक nifty गिर जाएगा, ये मैं बोला था।
और अभी हम लोग तो बस कैंडल देख रहे हैं, और इसके बाद क्या चेंजेस आए, इसके बाद चेंजेस आए थर्टी मिनट्स का। थर्टी मिनट्स का अपॉन ट्रेंड पकड़ चुका, जैसे मैंने अभी तक फिफ्टीन मिनट्स में भी आपको दिया था, सेम लेवल्स, कुछ भी चेंज नहीं है। अभी हम लोग एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से देखेंगे तो हमारा जो चेंजिंग लेवल दिख रहा है कल के लाइव मार्केट के लिए, फर्स्ट हाफ अगर बाइंग भी देगा तो सेकंड हाफ सेलिंग ही जाएगा। ये हमारा बैंक nifty का फिफ्टीन मिनट्स का इंटरडे कैंडल चार्ट बोल रहा है। वो सेलिंग कहां तक कंटिन्यू होगा, एक्सपायरी के एंड डेट तक कंटिन्यू होगा और फ्राइडे से ट्रेंड चेंज होगा हमारे बैंक nifty में। उसके हिसाब से कल के लाइव मार्केट में पोजीशन क्या पकड़ना है वो भी इंपॉर्टेंट है। तो कल के लाइव मार्केट के हिसाब से अगर हम लोग पोजीशन देख रहे हैं, अगर ये ऊपर का लेवल जो ब्रेकडाउन लेवल देके आज के दिन ट्रेंड जो नीचे चेंज किया, यहाँ पे देखिए नीचे जो चेंज किया, अगर ये लेवल सस्टेन किया तो ही बैंक nifty में कल के दिन अपर ट्रेंड। अगर ये लेवल ब्रेक कर रहा है, सिंपल, ज्यादा कुछ नहीं, डाउन ट्रेंड देखिए, शॉर्ट पोजीशन पकड़िए, कौन से लेवल से ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है उस शॉर्ट पोजीशन से ट्रेंड पकड़ लीजिए। ऑटोमेटिक इवनिंग तक आपको जो प्रॉफिट बुकिंग होगा अपने फाइनल ब्रेकआउट लेवल के हिसाब से टारगेट अचीव हो जाएंगे। अगर ट्रेंड का अपर ट्रेंड का सपोर्ट पकड़ रहा है तो दोस्तों अपर ट्रेंड के सपोर्ट के लिए हम लोगों को यहाँ पे पोजीशन लॉन्ग लेना पड़ेगा, यहाँ पे ब्रेक आउट लेवल पे लेना पड़ेगा और ट्रेंड पोजीशन का ब्रेकआउट लेवल यहाँ तक आ रहा है, यानी हमारा जो बैंक nifty का होगा thirty eight three fifty six दे रहा है, बाइंग में कम दे रहा है और बैंक nifty सेलिंग में ज्यादा फोकस कर रहा है। उसके हिसाब से हमारा एम ए सी डी इम्प्रॉपर है, इम्प्रॉपर यानी प्रेशर सेलिंग है, इसीलिए बैंक nifty इम्प्रॉपर है। अगर प्लस लेवल पे इम्प्रॉपर होता तो समझ जाते कि इसके अंदर बाइंग अपॉर्चुनिटी है, इसलिए इम्प्रॉपर है। अब देखिए यहाँ पे टोटली इम्प्रॉपर गिर गया, पर ये एक ही लेवल पे सस्टेन किया। जैसे नीचे माइनस लेवल पे इम्प्रॉपर हो रहा है, बैंक nifty गिरता आ रहा है, टूटता आ रहा है, बस इतना ही फर्क है। मेरे हिसाब से जो मैं एनालिसिस किया हूँ, कल के लाइव मार्केट में लेवल थर्टी एट थाउजेंड का सपोर्ट होना चाहिए। अगर थर्टी एट थाउजेंड का सपोर्ट नहीं है तो कंप्लीटली समझ जाओ कल भी मार्केट फॉल ही होगा।